प्रदेश भर के टीजीटी अभ्यर्थियों ने सीएम आवास के सामने दिया धरना। टीजीटी भर्ती की परीक्षा का परिणाम जल्द घोषित करने की मांग, ड्यूटी मजिस्ट्रेट को सौंपा ज्ञापन। मुख्यमंत्री निवास पर अधिकारी को ज्ञापन सौंपते हुए टीजीटी अभ्यर्थी। हरियाणा में चौहत्तर सौ इकहत्तर टीजीटी भर्ती की परीक्षा का परिणाम लटका हुआ है। इससे नाराज प्रदेश भर के अभ्यर्थियों ने रविवार को सीएम आवास के सामने धरना दिया। अभ्यर्थी सुबह सीएम आवास के नज़दीक पार्क में एकत्रित हो गए थे। धरना देने के बाद उन्होंने ड्यूटी मजिस्ट्रेट को ज्ञापन सौंपा। इसके बाद सभी लौट गए। टीजीटी अभ्यर्थियों की मांग है कि हाई कोर्ट से सटे हटवाकर चौहत्तर सौ इकहत्तर टीजीटी की भर्ती जल्द की जाए। चौहत्तर सौ इकहत्तर टीजीटी की परीक्षा अप्रैल 2023 में हुई थी, जिसके बाद परीक्षा में पास हुए अभ्यर्थियों के दस्तावेजों की जांच भी हो चुकी है, मगर सरकार की ओर से अभ्यर्थियों का परीक्षा परिणाम घोषित नहीं किया जा रहा। उन्होंने बताया कि टीजीटी भर्ती का मामला हाई कोर्ट में विचाराधीन है, जिसमें दो अलग अलग मामलों की सुनवाई 14 व 20 नवंबर को होनी है। टीजीटी अभ्यर्थियों ने बताया कि किसी भी परीक्षा के पास करने के उपरांत उसकी वैधता सात वर्ष तक रहती है, ऐसा हरियाणा एचटेट में प्रावधान है। इसी तरह 2015 में भी कुछ अभ्यर्थियों ने एचटेट पास किया था। वे अभ्यर्थी चौहत्तर सौ इकहत्तर टीजीटी भर्ती के लाइन में हैं, जिसका मामला हाई कोर्ट में विचाराधीन है। उन्होंने कहा है कि इसके साथ साथ नई भर्ती में यह कहीं भी नहीं लिखा है कि केंद्रीय विद्यालय, नवोदय विद्यालय व अन्य किसी प्राइवेट संस्थान में कार्यरत अध्यापकों को अनुभव का लाभ दिया जाएगा। इसमें केवल हरियाणा के स्कूलों में पहले से ही अनुबंध आधार पर कार्यरत अध्यापकों का अनुभव का लाभ दिया जाना था। अनुभव की प्रामाणिकता को लेकर अभी संशय बना हुआ है और इसी वजह से ये भर्ती कोर्ट में गई है।